बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है आफिया, आप देख रहे हैं Afia's kitchen. आज मेरे किचन में बनी है चिकन चाउमीन्स। तो रेसिपी को आप लोग पूरा फॉलो कीजिएगा ताकि कोई भी स्टेप आप लोगों से मिस ना हो। ये बहुत मज़े की बनती है, बच्चों को बड़ों को सब बहुत सबको बहुत पसंद आती है। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी को। सबसे पहले लेंगे हम बॉल, इसमें डालेंगे 300 ग्राम चिकन जो थोड़ी सी हल्की सी लंबाई में कटी हुई है। अब इसमें डालेंगे मोटा मोटा सा कुटा हुआ लहसुन एक चाय का चम्मच। अब इसमें शामिल करेंगे आधा चाय का चम्मच नमक। नमक आप हाथ रोक के शामिल कीजिएगा क्योंकि बाद में सॉसेस वगैरह में भी जाएगा। तो साथ ही आधा चाय का चम्मच काली मिर्च का पाउडर शामिल कर देते हैं। इसके साथ शामिल करेंगे एक चाय का चम्मच सोया सॉस, एक खाने का चम्मच सिरका। तो इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए कितने अच्छे से मसाले इसमें मिक्स हो गए हैं। अब इसे ढक के कम से कम पंद्रह मिनट के लिए रख देंगे। तो चलिए अब बनाते हैं चाउमीन सॉस। इसके लिए लेंगे हम टमाटो केचप आधा कप। अब बाकी सॉसेस शामिल कर देते हैं इसमें। सोया सॉस है मेरे पास तीन खाने के चम्मच, वाइट विनेगर है मेरे पास एक खाने का चम्मच, चिली सॉस है मेरे पास दो खाने के चम्मच। अब इसमें शामिल करेंगे मसाले थोड़े से, जो कि है काली मिर्च कुटी हुई आधा चाय का चम्मच, नमक आधा चाय का चम्मच, पेपरिका पाउडर है एक चाय का चम्मच। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए कितना अच्छा सा सॉस हमारा तैयार हो गया है। अब इसे रखते हैं एक साइड पे। तो चलिए अब लेंगे कढ़ाई, इसमें शामिल कर दूंगी मैं तीन खाने के चम्मच कुकिंग ऑयल और जो चिकन मैरिनेट करके रखा हुआ था ये शामिल कर देते हैं इसमें और हाई फ्लेम पे इसे चार से पाँच मिनट फ्राई कर लेंगे। इतने में ये पक भी जाएगा। ये देखिए कितना अच्छा सा हमारा चिकन फ्राई हो गया है और पक भी गया ये। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब मैं इसमें शामिल करूंगी जो कुछ सब्जियां मेरे पास काट के रखी हुई, शिमला मिर्च, गाजर, बंद गोभी और प्याज। ये चारों सब्जियां मेरे पास आधा आधा कप जूलियन कटिंग में कट करके रखी हुई थी, तो ये शामिल कर देंगे। इसे ज़्यादा टाइम नहीं पकाना है, हाई फ्लेम पे बस थोड़ा सा पकाना है, चंद मिनट के लिए बस। सब्जियां नरम नहीं होने देनी हमने।
आप लोगों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को लाजमी दबाया करें ताकि मेरी न्यू आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। ये देखिए कितनी अच्छी सी हमारी सब्जियों का कलर बरकरार रहेगा। तेज़ आंच पे पकाना है, इसे बिल्कुल भी आंच कम नहीं करनी। अब मैं इसमें शामिल कर दूँगी चिकन पाउडर एक चाय का चम्मच। इससे बड़ा अच्छा सा फ्लेवर आ जाता है, तो शामिल कर लें, नहीं है तो कोई मसला नहीं है। आप जो चाउमीन सॉस बना के रखा हुआ था ये शामिल कर देते हैं इसमें और अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं इसे। ये देखिए कितना अच्छा अच्छा से कलर भी आ गया इसमें और सब्जियां भी हमारी बिल्कुल फ्रेश फ्रेश लग रही हैं। अब 200 ग्राम के करीब मैंने स्पैगेटी बॉईल करके रखी हुई थी, तो ये शामिल कर देते हैं इसमें और अच्छी तरह इसे मिक्स कर लेते हैं। recipe को आप लोगों ने ज़रूर ट्राई करना है। recipe पसंद आए दोस्तों में, फैमिली में शेयर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में बॉक्स में मुझे बताइए कि आपकी recipe कैसी बनी। ये देखिए कितने अच्छे से हमारे चाउमीन तैयार हो गए हैं। कलर माशाल्लाह से कितना अच्छा आया है, खुशबू माशाल्लाह से बहुत अच्छी आ रही है। तो चलिए इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद अब मैं इसे कर लेती हूँ डिश आउट। आप लोगों से मिलेंगे अगली recipe के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।